पलक ने पिता राजा के लिए कही बड़ी बात बताया अब कैसे है राजा संग उनके रिष्टे वेल क्या है पूरी खबर चलिए जानते हैं पलक तिवारी इन दिनों हर तरफ छाई हुई हैं काफी कम उम्र में पलक ने इंडेस्ट्री में अपनी जगा बनाई वहीं जैसा कि आप जानते हैं कि पलक राजा और श्वता की बेटी है 1998 में शौधी करने के कुछ वक्त बाद ही श्वता और राजा के बीच जगड़े शुरू हो गए थे बाद में आक्ट्रेस ने राजा पर मार पीड और घरेलू हिंसा का आरोप लगाते हुए 2007 में तलाक ले लिया था तब से श्वता बेटी पलक को अकेली ही पाल रही थी पलक भले ही पापा राजा चौधरी से दूर हो गई हो लेकिन अब दोनों के बीच काफ़े कुछ ठीक हो रहा है पलक ने इटाइम्स को दिये गए इंटर्व्यू में बताये कि उनके और पापा राजा चौधरी के बीच कैसे रिष्टे हैं पलक ने कहा पापा पहले के मुकाबले शांत हो गए हैं और हम एकदम शुरू से शुरुआत कर रहे हैं लोग चाहते हैं कि हम एक तम पॉफेक्ट बाप बेटी की जोड़ी बन जाए हर चीज़े ऐसी नहीं होती हम दोनों ने एक दूसरे से दूर लंबा वक्त बिताया है क्योंकि वो अपनी ही समस्याओ से जूंज रहे थे और में बड़ी हो रही थी आपको बता दे कि पलक की मुलाकात पिछले साल मार्च के महिने में अपने पिता राजा चौजरी से हुई थी वेल क्या कहना है आपका इस खबर को लेकर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में और अल्सो दू लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब टू टेली मसाला on Facebook, Instagram and YouTube.